हाय एवरीवन, मैं हूँ आशा और मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है।
तो चलिए आज की रेसिपी हम शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए सबसे पहले अदरक, लहसुन और हरी मिर्च मैंने यहाँ पे रेडी कर लिया है। तो ऐसे ही आपको तैयार कर लेना है। अब देखिए मैंने लिया एक कढ़ाई है और उसमें मैं डाली हूँ यहाँ पे एक बड़े चम्मच सरसों का तेल। उसके अंदर अब हम डाल देंगे हरी मिर्च, लहसुन और अदरक। हल्का सा इसे हम भून लेंगे। आप चाहें तो अदरक इसमें ऐड कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो बाद में भी अदरक इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हरा मटर। ये फ्रोज़न मटर नहीं है, आप चाहें तो इसे फ्रोज़न मटर से भी बना सकते हैं। अब हम इसे आराम से चलाते हुए और थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो पहले हम अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें डाल रहे हैं नमक। नमक हमको यहाँ पे थोड़ा ही इस्तेमाल करना है ताकि मटर अच्छे से गल जाए। तो अब हम इसे मिक्स कर देंगे और अब मैं थोड़ा सा इसमें डाल रही हूँ करीब दो पिंच के अकॉर्डिंग हींग। हींग डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि मटर है तो ये डाइजेशन करने में काफ़ी हेल्प करेगा। तो अब हम इसे मिक्स करके और इस पर हम लगा देंगे लिड ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। गैस का फ्लेम आपको यहाँ पे स्लो रखना है। तो चलिए एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये सॉफ्ट हो चुका है। मतलब आपको समझ लीजिए कि हंड्रेड परसेंट में आपको नाइन्टी फाइव परसेंट इसे कुक करना है और फाइव परसेंट आपको रहने देना है। तो अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक्स्ट्रा थोड़ा सा लहसुन, अदरक और हरी मिर्च यहाँ पे नीचे मैंने ऐड किया है। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप भी ये काम कर सकते हैं। तो अब हम अच्छे से इसे ग्राइंड करके और निकाल लेंगे। अब हम यहाँ पे कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे हरा धनिया ऐड कर रही हूँ। साथ ही मैं यहाँ पे डालूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर आधे चम्मच के अकॉर्डिंग, और एक चम्मच मैं यहाँ पर ले रही हूँ धनिया पाउडर, और आधी चम्मच मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और देखिए अब मैं यहाँ पे ले हूँ कूटा हुआ भुना हुआ जीरा। ये थोड़ा सा मैंने दर्जा कूट लिया है, आपको पाउडर नहीं डालना है। तो मैंने एक बड़े चम्मच यहाँ पे लिया है। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ थोड़ा सा बेसन, ये करीब दो चम्मच के अकॉर्डिंग है। तो बेसन ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो फिर आप सिर्फ ब्रेड क्रम से बना सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पे ब्रेड क्रम लिया है। तो अगर आपके पास ब्रेड क्रम नहीं है तो आप ब्रेड लाएं और उसे ग्राइंड में ग्राइंड करके और आप उसका इस तरीके से बना सकते हैं। तो देखिए अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा garam masala भी ऐड किया है, या फिर आप kitchen King या फिर chaat masala भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मसल लेंगे और हाथों में तेल लगा करके और इसे हम एक गोल सा शेप देंगे। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे सकते हैं।
अब मैं आपको बता रही हूँ कि ये क्या मैं बना रही हूँ। ये है मटर पेटीज। तो आप इसे ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप जा कर देखिए, बहुत सारी रेसिपी मैंने आप लोगों के बीच में शेयर की है। अब यहाँ देखिए बन करके और रेडी हो चुका है। तो आप चाहें तो इसे फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सेलो फ्राई इसे करूँगी। तो तवा पर मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और इस तरीके से लगा करके इसे हम और धीरे धीरे अलटते पलटते इसे हम सेक लेंगे ब्राउन सा। तो यहाँ देखिए मैंने सारा तवा पे लगा दिया है और गैस का फ्लेम आपको यहाँ पे स्लो ही रखना है। तो देखिए एक साइड से ये सिक चुका है, तो अब मैं इसे चेंज कर रही हूँ। आप इसे, मैंने पहले भी बताया था कि आप इसे चाहें तो फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए ये मैंने चेंज कर दिया है। अब इस तरीके से हमें इसे अलटते पलटते सेक करके और रेडी कर लेना है। तो ये रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। आप इसे चटनी या फिर सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए। यदि आप नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और एक प्यारा सा मेरे चैनल पे कमेंट कीजिए। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.